अलू अरजुन के फैंस के लिए बड़ी खुसकवरी है पुस्पा के बाद अलू अरजुन के फैंस और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो चुके हैं कि उनकी मूवी कौन-कौन सी आने वाली है तो आज अलू अरजुन की इनी मूवी को हम कवर करने वाले हैं अगर आप भी अलू अरजुन के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना नमबर तीन पर है पुस्पा दा रूल पुस्पा पार्ट टू को उसके ओल्ड कास्ट के साथ कंटिन्यू किया जाने वाला है यानि कि अलू अरजुन रस्मी का मंदना फाहत फाजी लेकिन इसके इलावा न्यू कास्ट एड किया जाएगा दोस्तो हाली ही में आए रिपोर्ट की माने तो वीजे से तुपती को एड किया जाएगा वहीं पुस्पा 2 के बजट की बात करें तो पहले से काफी जादा बढ़ा दिया गया है इसका बजट साथे स्टार सो से पानसो करोड़ का होने वाला है इस मूवी की स्टोरी कुछ ऐसी होने वाली है कि जैसा की पुस्पा ने सिकावत से कहा था कि सरीर पर वर्दी तो होगी लेकिन उसकी कोई इजट नहीं करेगा इसे ही पार 2 में दिखाये जाएगा क्योंकि गावालों के मसीहा को पुलिस ने जेल के अंदर डाल दिया है और फिर गोलिया भी बरसाई है ऐसे में हर कोई पुलिस परसासन के खिलाव मोर्चा खोल देगा पार 2 में रस्मी का मंदना उर्फ श्रीवली पतनी के रूप में नजर आने वाली है मूवी को जनवरी 2024 में रिलीज किया जाएगा अबरूल पुश्पा का मूवी काफी दुनों से चर्चे में है क्योंकि इसकी अनाउंस्मेंट काफी पहले कर दी गई थी आइकन एक एक्शन ड्रामा मूवी होने वाली है जिसको डारेट कर रहे हैं वेनू सिरी राम और इस मूवी की कास्टिंग में अलू अर्जुन, कृती सेटी और पूजा हैगरे नजर आने वाली है आपको बता दे कि ये पैन इंडिया रिलीज नहीं होने वाली थी पर पुस्पा के सकस के बाद अलू अर्जुन की सारी मूवी पैन इंडिया पर रिलीज की जाएगी इस मूवी को 2023 में ही रिलीज करने की बात की जा रही थी पर पुस्पा के बाद इस मूवी को डिले कर दिया गया है क्योंकि अलू अर्जुन पुस्पाटू की सूटिंग में लग गए थे अब ये मूवी 2024 में देखने को मिलेगी नमबर एक पर है डवल ए टू वन जिसको डायेट कर रहे हैं कौराटला सिवा कौराटला सिवा ने पहले भी बहुत सारी हिट मूवी को डायेट किया है अलू अर्जुन की काफी मूवी को डिले किया जा चुका है जिसमें ये मूवी भी सामिल है इसी के बाद ये मूवी आपको 2024 में या 2025 में देखने को मिलेगी तो दोस्तों यही थी अलू अरजुन की अपकमिंग मूवी आपको इन में से किस मूवी का इंद जा रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं मिलते हैं ऐसी नियू वीडियो में